राजस्थान की अंजु आपको याद होगी जो कुछ वक्त पहले सोशल मीडिया की संसनी बनी थी वो अपने प्यार को पाने के लिए अपने पती और बच्चों को जोड़ कर भारत से पाकिस्तान पहुच गई थी लेकिन अब वो वापस आ गई है जिसको लेकर अब लोगों के मन में अंजु को लेकर तमाम सवाल है क्या वो अपने प्रेमी से तलाक लेकर आई है क्या अंजु अब यही रहने वाली है क्या अब वो अपने बच्चों को लेकर वापस जाएगी बतादी की करीब 6 महीने पहले अंजू अपने प्रेमी के लिए राजस्थान से पाकस्तान चली गई थी पहले तो उन्होंने कहा कि वो घूमने जा रही है लेकिन राज धीरे धीरे जब खुले तो पता चला वो अपने प्रेमी नसरुला के लिए गई थी जहां उन्होंने उससे शादी कर फातिमा बन गई थी जिसकी तस्वीरे जम कर सोशल मीडिया पर वाइरल हुई थी लेकिन अब अंजू भारत पहुँची है तो वो मायूस दिखी और कुछ भी बोलने से इनकार कर दिया जिससे जाहिर होता है कि पाकिस्तान में कुछ ठीक नहीं चल रहा इसलिए दोबारा वो भारत वापस लोटी है अब कयास ये भी लगाएशा रहे हैं कि शायद उनका पाकिस्तानी पती नसरुल्ला से तलाख हो गया है लेकिन हम इसकी अभी पूश्टीद नहीं करते हैं अंजू के भारत पहुचते ही पहले तो सुरक्षा एजन्सियों ने उससे पूचताच की जसके बाद उसे अमरिटसर एयरपोर्ट लाया गया जहां से दिल्ली के फ्लाइट में बैठाया गया और अब वो आज रात दस बजे तक इंडिगो विमान से दिल्ली पहुच जाए अंजू के पाकिस्तान जाने के बाद जहां पती अर्विंद में भी काफी नाराजगी देखी गई थी तो वहीं अंजू के पिता ने उसे अपनी बेटी मानने से भी इंकार कर दिया था पर अब अंजू फिर भारत वापस आ गई है अब किस एजेंडे से वो आई है अभी इसकी कोई खास जानकारी निकल कर सामने नहीं आई है पर सवाल यह है कि अगर वो प्रेमी नसरुला से तलाक लेकर भी आई है तो क्या अब उनका परिवार और पती उन्हें अपनाएगा या नहीं